हेलो स्टूडेंट, तो इस वीडियो में हम लोग venn diagram के NIMCET में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं वो सारे डिस्कस करेंगे। और इन जनरल NIMCET में मान के चलो तीन क्वेश्चंस Set Theory से एक्सपेक्टेड रहते हैं, और Set Theory में अभी तक NIMCET में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं venn diagram से ही पूछे गए। और इस सेशन में, इस वीडियो में हम लोग सारे NIMCET 2008 से लेके 2023 तक के venn diagram के सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिससे एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस NIMCET एवरी ईयर पूछता है। तो पहला क्वेश्चन जो है, ध्यान से देखो, ये चार सेट्स में दे रखा है। If capital A one, A two, A three, A four are subset of U is the universal set containing 75 element with the following properties, each subset containing 28 element and the intersection of any two subset containing 12 element, the intersection of any three subset containing 5 element and the intersection of all four subset containing 1 element, then the number of element belonging to none of the four sets. तो पहले तो हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं फोर सेट्स के लिए, वैसे थ्योरी में देख चुके हैं, एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं। चार सेट्स अगर हैं, A union B union C union D, तो क्या फॉर्मूला बनता है? चार सेट में दो बार NIMCET में क्वेश्चन आ चुका है और चार सेट में स्टूडेंट नहीं कर पाते हैं यूजुअली, तो बहुत ध्यान से देखो। तो सबसे पहले तो इंडिविजुअल सेट में जितने एलिमेंट आ रहे हैं उन सबका सम कर ले, और ये method of inclusion and exclusion है, इसको काफ़ी डिटेल में हम लोग लास्ट वीडियो में, थ्योरी वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। <clears throat> फिर उसके बाद ये इंक्लूड कर दिया सम, फिर दो दो के पेयर बनाओ, और अगर दो दो के पेयर बना रहे हैं और उसका इंटरसेक्शन ले रहे हैं तो फोर सी टू आते हैं विच इज सिक्स। दो दो के पेयर कैसे बनते हैं? पहले तो कंसेक्यूटिव बना लो, साथ में लिखते चलो, ए और बी का पेयर, देन बी और सी का पेयर कंसेक्यूटिव ले रहे हैं, देन <clears throat> सी और डी का पेयर, तीन पेयर हो गए, A B, B C, C D. फिर एक एक छोड़ के करो ए सी, फिर बी डी, फिर दो दो छोड़ो, बी सी छोड़ो, तो हो जाएगा ए डी। तो ये हमने दो दो के पेयर एक्सक्लूड कर दिए। अब फिर इंक्लूड करेंगे तीन तीन के ट्रिपलेट। ट्रिपलेट जो बनेंगे यहां पे, वो बनेंगे four C three which is equal to four. और ट्रिपलेट हम कैसे बनाते हैं, पहले कंसेक्यूटिव बनाओ plus A B C, intersection नहीं भी लगाओगे तो ए बी सी का मतलब होता है A intersection B intersection C, A B C, B C D, then एक एक छोड़ दो A, A C D, then C छोड़ दो ए बी डी, एक एक छोड़ के हमने चार ट्रिपलेट बना लिए, एक्सक्लूड कर दिया, सॉरी ये इंक्लूड करना है हमें, प्लस आएगा, और फिर चारों का जो इंटरसेक्शन है एक्सक्लूड कर दो। So this is method of inclusion and exclusion, जो चार सेट में लगता है, ध्यान रखना। सिंगल सेट में जितने एलिमेंट हैं ऐड कर दिया, ये चार बनेंगे। फिर पेयर में कितने बन रहे हैं, छः, जिसको एक्सक्लूड कर दिया। फिर ट्रिपलेट में कितने बन रहे हैं जिसको ये सब्ट्रैक्ट करना है, फिर ऐड करना है चार सेट को जो ट्रिपलेट में बन रहे हैं, और फिर एक्सक्लूड कर दो जो चारों का इंटरसेक्शन है। That is method of inclusion and exclusion. तो ये चार सेट में ये फॉर्मूला याद रखना। अब इसी फॉर्मूले को हम लोग अप्लाई करने वाले हैं इस क्वेश्चन में। <clears throat> Set A one, A two, A three, A four, universal set में 75 एलिमेंट है। Number of element in A one union A two union A three union A four, यहां पे अगर हम फॉर्मूला लगाएं तो हर एक सेट में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो ऐड करेंगे हम। फिर पूरा फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है ऑब्जेक्टिव पेपर में, तुम इसको लिख लो सिक्स टाइम्स एन, क्योंकि सब में इक्विवेलेंट एलिमेंट है ए आई इंटरसेक्शन ए जे, ये ऐसे छः सेट बन रहे हैं। फिर फोर टाइम्स सब में सेम एलिमेंट है तो A I intersection A J intersection A K, ऐसे चार ट्रिपलेट बनेंगे। फिर माइनस सारे सेट्स के एलिमेंट का इंटरसेक्शन, ठीक है। तो अब देखो इंडिविजुअल सेट में ईच सेट हैविंग 28 एलिमेंट, हर एक सेट में 28 एलिमेंट हैं, तो ये कितने सेट बन रहे हैं, चार, तो फोर इंटू ट्वेंटी एट कर लिया, हर एक सेट में 28 एलिमेंट है। Then The intersection of any two subset containing 12 element, दो दो के इंटरसेक्शन में कितने एलिमेंट आ रहे हैं हर एक सेट में? 12 आ रहे हैं, तो 6 इंटू ट्वेल्व कर लो, प्लस 4 टाइम्स तीन के इंटरसेक्शन में सब में सेम एलिमेंट आ रहे हैं। The intersection of any three of the subset containing 5 element, तो यहां 5 एलिमेंट आ रहे हैं, माइनस अब चारों का intersection, the intersection of all four subset containing 1 element, तो ये एक एलिमेंट है, तो इसको पूरा हम कैलकुलेट कर लेते हैं। आई होप ये फॉर्मूला समझ में आ गया होगा। ये हो जाएगा तुम्हारा बत्तीस तीन एक सौ बारह minus seventy two plus twenty minus one, ये पूरा कैलकुलेट कर लेते हैं। वन हंड्रेड ट्वेल्व में से सेवेंटी टू सब्ट्रैक्ट करते हैं, जीरो, <clears throat> ये आ जाएगा तुम्हारा 4, एंड ट्वेंटी सिक्सटी वन सब्ट्रैक्ट कर दो फिफ्टी नाइन, तो टोटल चारों के यूनियन में जो एलिमेंट आ रहे हैं वो 59 आ रहे हैं। हमसे क्या पूछा है? The number of element belonging to none of the four subset, किसी से बिलोंग ना करें तो universal set से तुम सब्ट्रैक्ट कर दो 59, तो वो एलिमेंट आ जाएंगे जो किसी भी सेट से बिलोंग नहीं करेंगे। इसको जब तुम कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 6 1 16, 16 is the answer. Check कर लो एक बार। तो चारों सेट के इंटरसेक्शन में स्टूडेंट को प्रॉब्लम आती है। फॉर्मूला आई थिंक याद हो गया होगा, ये चीज़ थ्योरी में भी काफ़ी डिटेल में देखी थी प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने। तो ये NIMCET 2009 का क्वेश्चन हो गया। The number of element does not belong to any four sets या सबसेट्स, तो universal set से सबका यूनियन सब्ट्रैक्ट कर दो तो वो एलिमेंट आ जाएंगे जो किसी से बिलोंग नहीं कर रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी NIMCET 2009 में आया है। तो देख रहे हो दो दो क्वेश्चन सिंगल टॉपिक से पूछे गए। From a 50 student taking examination, यहाँ पे एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक क्लास में अगर 50 स्टूडेंट है तो क्लास में स्टूडेंट एग्जाम देने के लिए ही एडमिशन लेता है, तो यहाँ पे उन 50 स्टूडेंट को तुम universal set मान लो, बिकॉज क्लास में एडमिशन लिया और एग्जाम नहीं दिया तो कोई मतलब नहीं बना। तो यूजुअली हम ये करते हैं, बाकी तो क्वेश्चन की लैंग्वेज आगे देखते हैं क्या बनती है। In mathematics, physics and chemistry तीन सेट हैं, 37 पास हो रहे हैं मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स में 37 पास हो रहे हैं, लिखते चलो। 24 फिजिक्स में, फिजिक्स में 24, 43 केमिस्ट्री में, एटमोस, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, at most 19 passed in maths and physics. At most का मतलब हुआ ज्यादा से ज्यादा, तो number of student who passed maths and physics, and मतलब इंटरसेक्शन, एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा 19 है, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखो, ज्यादा से ज्यादा एटमोस्ट को लिखेंगे लेस देन और इक्वल टू 19, मतलब जो भी पास होंगे या तो 19 होंगे या उससे कम होंगे maths और फिजिक्स में। Then at most 29 in maths and chemistry, maths and chemistry में एटमोस्ट फिर से लगा है, कितना आएगा 29। At most 20 in physics and chemistry, 20 physics और केमिस्ट्री में है, ठीक है। The largest possible number that could have passed in all three examination, तीनों एग्जामिनेशन मतलब तीनों जो पास हो जाएं, तीनों का इंटरसेक्शन, उसकी मैक्सिमम वैल्यू, लार्जेस्ट वैल्यू बतानी है। तो पहले तो फॉर्मूला देख लो, तीन सेट का फॉर्मूला आई होप सबको पता है। maths फिजिक्स केमिस्ट्री का यूनियन कैसे आता है, maths में पास स्टूडेंट प्लस <clears throat> फिजिक्स में पास स्टूडेंट प्लस केमिस्ट्री में पास स्टूडेंट, और दो दो के पेयर सब्ट्रैक्ट कर दें, MP MC PC. इंटरसेक्शन नहीं बना रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और तीनों का ट्रिपलेट ऐड कर देते हैं एमपीसी, इंटरसेक्शन अंडरस्टूड है, ठीक है। और अभी हमने बताया अगर क्लास की बात हो रही है और एग्जामिनेशन की बात हो रही है तो बिना सोचे समझे तुम टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट को universal set में मान लो, क्योंकि क्लास में एडमिशन एग्जाम देने के लिए ही होता है। तो ये हम universal set के इक्विवेलेंट मान रहे हैं। maths में पास स्टूडेंट 37, फिजिक्स में पास स्टूडेंट 24, केमिस्ट्री में पास स्टूडेंट 43। <clears throat> इसको अभी हम फिलहाल ऐसे लिख लेते हैं एन, क्योंकि इसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं दे रखी है, ठीक है, प्लस एन एम पी सी, ठीक है। एम पी सी की हमें ग्रेटेस्ट वैल्यू मतलब लार्जेस्ट वैल्यू बतानी है, तो अब ध्यान से देखते हैं। पहले तो हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं और इसको इधर ले आओ, जो निकालना है उसको राइट हैंड साइड पे रखो। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखो इसको, और बाकी सारे नंबर उधर ले जाओ। तो ये basically N M P C आ रहा है। अब ये पूरा नंबर हम कैलकुलेट कर लेते हैं, 50 उधर ले जाते हैं, 37 प्लस 43 ये हो जाएगा तुम्हारा 80, 80 प्लस 24 ये हो जाएगा 104, 104 में से 50 सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आ जाएगा 49।
ये सब कुछ उधर ले गए, ये हो गया 49। चेक कर लो एक बार कैलकुलेशन, 37 प्लस 43, 80, 80 प्लस 24, 104, 104 माइनस 50, ये 50 उधर ले गए तो दैट इज 49, नो नो 49 नहीं, 50 सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं 104 से, दैट इज 54, ये आ जाएगा 54, ठीक है। सो दिस इज 54। अब देखो हमें इसकी लार्जेस्ट वैल्यू बतानी है, ठीक है। 54 इधर ले, ला सकते हो तुम, 54 इधर ले आए, और इसकी लार्जेस्ट वैल्यू तभी आएगी जब ये सब मैक्सिमम हो, मैक्सिमम वैल्यू से 54 सब्ट्रैक्ट होगा तभी ये मैक्सिमम आएगा। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या दे रखी है, 19, 29, 20 माइनस 54, तब तीनों का इंटरसेक्शन लार्जेस्ट आएगा। अब इन, इन सबको ऐड कर लेते हैं हम लोग, 19 और 29, <clears throat> ये हो गया तुम्हारा 48, 48 और 20, ये आ गया तुम्हारा 68, 68 माइनस 54, ये आ जाएगा तुम्हारा 14। सो इट्स आंसर लार्जेस्ट वैल्यू क्या आ गई, 14। चेक कर लो एक बार कैलकुलेशन, न्यूमेरिकल कैलकुलेशन एक बार ज़रूर अपने आप से चेक कर लेना। सो 14 इज द आंसर, और 14 चूंकि यहाँ पे दे नहीं रखा है तो its answer is none of these, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये NIMCET 2009 का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन NIMCET 2011 का सिंपल बेसिक क्वेश्चन है। X be the universal set A and B, N A दे रखा है 200, एन बी दे रखा है 300, ए इंटरसेक्शन बी दे रखा है, तो क्या तुम यहां से एन ए यूनियन बी निकाल सकते हो? फॉर्मूला आई होप सबको पता है, N A plus N B minus N A intersection B. N A क्या है 200, एन बी क्या है 300, ए इंटरसेक्शन बी कितना है 100, सो दिस इज 400, ठीक है। N A bar intersection B bar, यहां पे हम थोड़ा सा डिमॉर्गन्स लॉ यूज कर सकते हैं, ना तो ए सेट हो ना ही बी सेट हो। N A bar intersection B bar, इसको तुम अकॉर्डिंग टू डिमॉर्गन्स लॉ लिख सकते हो, इंटरसेक्शन को कन्वर्ट कर लो यूनियन में और पूरे पे बार बना दो। दिस इज डिमॉर्गन्स लॉ जो हम लोग थ्योरी में देख चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। N A bar intersection B bar को तुम क्या लिख सकते हो, एन ए यूनियन बी का bar according to De Morgan's law, और एन ए यूनियन बी का बार ए ये है, बी ये है, ए यूनियन बी क्या होगा? ए यूनियन बी ये होगा। ये universal set है, इसका बार निकालना है, इसका बार निकालना है मतलब ये वाला जो एम्प्टी सेट, एम्प्टी स्पेस है, that is A union B का बार, ना ए अकर करे, ना ए सेट के एलिमेंट हो, ना ही बी सेट के एलिमेंट हो। तो इसको तुम ऐसे लिखोगे, universal set से ए यूनियन बी के सारे एलिमेंट हटा दो, ए यूनियन बी के सारे एलिमेंट हटा दो universal set से। ये 300 दे रखा है प्रोवाइडेड एन एक्स, एन एक्स मतलब यहां पे इनका मतलब universal set है, X is the universal set, तो इसको एक्स भी कर सकते हो। तो N A bar union B bar, ये दे कितना रखा है 300, एन एक्स पूछा गया है, ए यूनियन बी हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं 400, तो एन एक्स क्या हो जाएगा, एन एक्स हो जाएगा 400 plus 300, 700, simple. So its answer is B. तो सिंपल बेसिक क्वेश्चन था, हमने डेमॉर्गन्स लॉ यूज करा और सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं venn diagram का। हम्म, ये भी बेसिक सिंपल क्वेश्चन है। इन अ कॉलेज 300 स्टूडेंट, कॉलेज में 300 स्टूडेंट्स हैं। एवरी स्टूडेंट रीड्स 5 न्यूज़पेपर, हर एक स्टूडेंट 5 न्यूज़पेपर पढ़ता है, ठीक है, एक एक डेटा लिखते जाते हैं। 300 स्टूडेंट्स हैं, एवरीवन रीड्स 5 न्यूज़पेपर, ठीक, and every newspaper is read by 60 student, every newspaper is read by 60 students. Total number of students तुम्हें दे ही रखे हैं, 300 है। Then the number of newspaper, कितने न्यूज़पेपर उस कॉलेज में या स्कूल में आते हैं ये पूछा जा रहा है। तो देखो यहां पे कंसेप्ट क्या लगेगा, 300 स्टूडेंट हैं, एवरी वन रीड्स 5 न्यूज़पेपर और every newspaper is read by 60 student. हर एक स्टूडेंट न्यूज़पेपर पढ़ता ही पढ़ता है। तो यहां पे हम इक्वेट करेंगे, दो डेटा दे रखे हैं तो इस तरह से इक्वेट करो, पहला डेटा ये, दूसरा डेटा ये, इक्वेट करो total number of reading, reading कितने बार हो रही है। अगर 300 स्टूडेंट अगर 300 स्टूडेंट हर एक, एवरी वन रीड्स 5 न्यूज़पेपर, हर एक स्टूडेंट 5 न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, तो टोटल नंबर ऑफ रीडिंग कितने बार हो रही है? 300 इंटू 5, इतनी रीडिंग हुई, मतलब 1500 रीडिंग हो रही टोटल। नंबर ऑफ न्यूज़पेपर पूछा है तो मान लेते हैं कैपिटल एन न्यूज़पेपर है, नंबर ऑफ न्यूज़पेपर पता नहीं है। Every newspaper is read by 60 student, 60 student हर एक न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो बताओ जरा अगर एन न्यूज़पेपर हुए तो टोटल नंबर ऑफ रीडिंग कितनी हो जाएगी? एन इंटू 60। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। एन कितना आ जाएगा? 300 into 5 divide by 60 is equal to N, ये कैंसिल कर दो तो टोटल नंबर ऑफ न्यूज़पेपर 25 आ जाएंगे। Total number of newspaper exactly 25, C is the answer, simple. ठीक है, क्लियर है बात। So its answer is C. Next question देखते हैं, और ये क्वेश्चन एक बार अपने आप जरूर से करो फिर से। In a class 100 student 55 passed in mathematics, फिर से वही बात है, अगर एग्जाम की बात हो रही है तो जितने भी क्लास में स्टूडेंट हैं उनको हम universal set में मानेंगे, क्योंकि उनका, उनकी ड्यूटी है एग्जाम देना, एग्जाम नहीं दे रहे हैं इसका कोई मतलब नहीं है। <clears throat> 55 maths में पास हो रहे हैं, फिजिक्स में पास होने वाले 67 हैं। Then the number of student who passed only in physics, अच्छा क्वेश्चन है। ये जो 100 स्टूडेंट हैं इनको तुम मान लो maths या फिर फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट, तो maths plus physics minus maths and physics, ये डेटा हमें नहीं दे रखा है, ये डेटा हम यहां से निकाल लेते हैं। ये 100 हो गया टोटल, 55 हो गया, 67 हो गया, और maths एंड फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट का डेटा हम यहां से कैलकुलेट कर लेंगे। ये आ जाएगा 12 7 5 12 माइनस 100, क्या ये 22 आ रहा है? चेक कर लो एक बार। <clears throat> तो maths एंड फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट 22 आ रहे हैं। हमसे क्या पूछा गया है?
ओनली फिजिक्स में पास होने वाले, तो ये चीज थ्योरी में देखी थी हम लोगों ने, ओनली फिजिक्स या ओनली maths, ये एम इंटरसेक्शन पी है। ओनली maths में पास होने वाले अगर हमसे पूछा जाएगा तो maths में पास होने वाले से सब्ट्रैक्ट कर दो तुम maths और फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट, जिसको हमने एम माइनस पी भी करा था थ्योरी में। और अगर ओनली फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट, तो फिजिक्स में पास होने वाले स्टूडेंट को सब्ट्रैक्ट कर दो इंटरसेक्शन वाले सारे एलिमेंट। तो फिजिक्स में कितने पास हो रहे हैं, 67, इंटरसेक्शन हमने कैलकुलेट कर लिया 22, ये आ जाएगा 5, ये आ जाएगा 4। तो ओनली फिजिक्स में पास होने वाले 45 स्टूडेंट्स आ रहे हैं। क्लियर है? 45 स्टूडेंट, D is the answer. तो देख रहे हो सिंपल बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन एक बार करना जरूरी है अपने आप, ठीक है। तो ये NIMCET 2012 का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> NIMCET 2013, देख रहे हो कंसेक्यूटिव ईयर्स में क्वेश्चन आए हैं, फिर से चार सेट की बात करी जा रही है। Find the number of element in the union of four set A B C D having, हर एक सेट में एलिमेंट दे रखे हैं। तो एक बार फॉर्मूला फिर से लिख लेते हैं। क्या फॉर्मूला होता है, हर एक इंडिविजुअल सेट में जितने एलिमेंट हैं उन सबको ऐड कर देते हैं। फिर ध्यान से देखना, चारों सेट के एलिमेंट दे रखे हैं। Given that each pair, pair मतलब दो दो का जो इंटरसेक्शन है, हर एक पेयर में 15 एलिमेंट है। इसका मतलब जो दो दो के पेयर आते हैं भी करा था हम लोगों ने, वो 6 आते हैं। तीन तीन के ट्रिपलेट जो आते हैं, चूंकि सब में सेम दे रखा है, वो 4 आते हैं, वरना हमें पूरा लिखना पड़ता अलग अलग, 4 सबसेट लिखने पड़ते। ईच ट्रिपलेट हैड 3 एलिमेंट और चारों के इंटरसेक्शन में कुछ भी नहीं है, तो जो 4 वाला ऐड करा जाता है वो 0 है। A B C D intersection understood है, यहां पे कुछ नहीं लिखा है, मल्टीप्लाई है, इट मींस इंटरसेक्शन है। तो ठीक है, सीधे सीधे फॉर्मूला लगाते हैं। <clears throat> यह आ रहा है 150, यह आ रहा है 180, यह आ रहा है 210, 240, और पेयर, पेयर कितने बन रहे हैं, 6, और हर एक पेयर में 15 एलिमेंट हैं। ट्रिपलेट कितने बन रहे हैं, 4, हर एक ट्रिपलेट में 3 एलिमेंट हैं और सबके इंटरसेक्शन में 0 है। अब इस पूरे को हमें कैलकुलेट करना है तो हमारा यूनियन आ जाएगा। तो कैलकुलेट करना स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ये माइनस नाइन्टी और ये 12, ठीक है।
इसको ऐसे सब्ट्रैक्ट कर दो, 90 आ जाएगा, ठीक है। तो ये 150, 210 प्लस 150 या 210 में 90 ऐड कर दो, 300 हो गया। 210, 90, 300, 300 में 150 ऐड करा, 5, 450, 240 ऐड कर दो, 690 और प्लस 12 कर दो, ये आ जाएगा 207, 702, D is the answer. तो देख रहे हो चार सेट का भी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है nimcet एग्जाम में, और अक्सर चार सेट वाले क्वेश्चन स्टूडेंट नहीं कर पाते हैं। तो I hope आप चार सेट में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम्म। nimcet 2015 का venn diagram का क्वेश्चन है, सिंपल बेसिक क्वेश्चन है ये भी। A professor has 24 text book on computer science, total 24 text book है। It is concern about their coverage. P मतलब कंपाइलर, Q मतलब डेटा स्ट्रक्चर, R मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम। तीन सेट है, मतलब तीन सेट है, तीन का तो पता ही है हमें। <clears throat> कंपाइलर में 8 बुक्स हैं, डेटा स्ट्रक्चर में 13 है, ऑपरेटिंग सिस्टम में थर्ट-, अ, 13 है। दो दो के इंटरसेक्शन दे रखे, दो का इंटरसेक्शन एक ही दे रखा है, पी इंटरसेक्शन क्यू मतलब compiler as well as data structure, और तीनों का इंटरसेक्शन 2 दे रखा है। N X is the cardinality of set. Cardinality क्या होता है? Number of different element in a set, that is known as cardinality. Then the number of text book that have no material on compiler. ऐसी कितनी टेक्स्ट बुक हैं जिसमें कोई मटेरियल ना हो रिलेटेड टू कंपाइलर। ये बेसिक प्रॉब्लम ये थी कि ये क्वेश्चन कुछ जरूरत से ज़्यादा आसान आ गया था, इस वजह से भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को नहीं कर पाए। <clears throat> Number of books that have no material on compiler, compiler की कितनी बुक्स हैं? 8। टोटल बुक्स कितनी हैं? 24। तो 24 में से 8 सब्ट्रैक्ट कर दो तो वो बुक्स आ जाएंगी which have no material on compiler. तो कई बार बहुत आसान क्वेश्चन आने की वजह से भी स्टूडेंट नहीं कर पाता है, क्योंकि उसकी कॉम्प्लिकेटेड करने की आदत होती है, कुछ ना कुछ फॉर्मूला लगाए या कुछ करे। तो एक बार पूरा प्रॉपर पढ़ना ज़रूरी है, लास्ट तक पढ़ना ज़रूरी है, और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि कोई टेक्निकल फॉर्मूला लगेगा तभी क्वेश्चन आएगा। तो इस तरह ही क्वेश्चंस की भी आदत होनी चाहिए, ज़रूरत से ज़्यादा आसान क्वेश्चंस की भी। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
<clears throat> P bar Q bar denotes the complement of two set. दो सेट हैं P and Q। NIMCET 2015 का भी ये, ये क्वेश्चन है। ये P है, ये Q है। <clears throat> P माइनस Q क्या होता है? P माइनस Q ये होता है, this is P minus Q। Q minus P क्या होता है? Q माइनस P ये होता है। P यूनियन Q, ये कुछ गड़बड़ हो गया, ये इंटरसेक्शन होना चाहिए, बाय द वे ये मिसप्रिंट है, ये इंटरसेक्शन यहां पे होना चाहिए। P इंटरसेक्शन Q ये हो गया, <clears throat> टाइपिंग एरर है। और इन तीनों का यूनियन अगर कर रहे हैं तो ये पूरा सेट आ रहा है, क्यों भाई? And that is equivalent to P union Q। क्या ये P यूनियन Q के इक्विवेलेंट आ रहा है? ठीक है, <clears throat> तो P माइनस Q मतलब only P, Q minus P मतलब only Q, and P intersection Q मतलब दोनों। इन सबको ऐड करो, क्या P यूनियन Q आ गया? Simple basic question, first is the answer. तो देख रहे हो कुछ क्वेश्चंस लाइक जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन भी था, उसमें भी कुछ नहीं खास करना था हमें, सीधे सीधे आंसर आ गया था विद इन वन मिनट। इसमें भी कुछ खास नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो 2015 तक के ये क्वेश्चन हो गए। देन 2018 का ये क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो। 2018, in a survey where 100 student reported which subject. यार देखो सब्जेक्ट की बात हो रही है, कॉलेज की बात हो रही है, तो यूजुअली जितने भी स्टूडेंट हैं वो universal set का पार्ट होते हैं, पहली चीज। बाकी क्वेश्चन आगे पढ़ने पे समझ में आएगा। They like 32 student in total like mathematics, इनमें से 32 को maths पसंद है, maths पसंद होने वाले स्टूडेंट 32 हैं। 38 लाइक बिजनेस, बिजनेस लाइक करने वाले 38 हैं। एंड लिटरेचर, लिटरेचर वाले थर्टी हैं, ठीक है। अब क्या दे रखा है, मोर ओवर सेवन लाइक बोथ, दो दो के पेयर दे रखे हैं, maths literature seven, then ten like maths business, maths and business दस लाइक करते हैं, then eight like business literature, business literature like करने वाले एट हैं, five student like all the three subject, पांच तीनों सब्जेक्ट लाइक करते हैं। The number of people who liked exactly one subject. तो देखो इसको हम कैसे करने वाले हैं, इसको हम venn diagram से कर लेते हैं, वो ज़्यादा बेटर पड़ेगा। ये maths, ये बिजनेस, ये literature, maths business literature, only maths वाले, ओनली बिजनेस वाले और ओनली लिटरेचर वाले स्टूडेंट्स हमें बताने हैं। तो तीनों, तीनों लाइक करने वाले पांच स्टूडेंट हैं, तीनों लाइक करने वाले पांच स्टूडेंट हैं। ध्यान से देखो कैसे कर रहे हैं, अच्छा मेथड है क्योंकि फॉर्मूले वॉर्मूले लगाने में फिर उतना ही लिखना पड़ता है। अच्छा, maths लाइक करने वाले कितने हैं? थर्टी टू। बिजनेस लाइक करने वाले कितने हैं? Thirty eight. लिटरेचर लाइक करने वाले थर्टी। पांच तीनों लाइक करने वाले हैं। अब देखो maths और बिजनेस दोनों लाइक करने वाले दस हैं। maths बिजनेस का पूरा जो रीजन है वो ये है, ऊपर से लेके यहां से लेके यहां तक, इसमें पांच ऑलरेडी इंक्लूड हो चुका है, टोटल दस हैं तो ये बचे पांच, ठीक है, तीनों वाले हटा दिए तो ये बचे पांच। अब देखो maths और लिटरेचर, maths लिटरेचर में टोटल है सात, ये टोटल यहां से लेके यहां तक का रीजन है सात का, पांच ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो ये हो गया टू। बिजनेस और लिटरेचर में आठ, बिजनेस और लिटरेचर मतलब यहां से लेके यहां तक टोटल है आठ, पांच ऑलरेडी हैं तो ये हो गया तीन, सिंपल। अब ओनली maths वाले निकालने हैं, ओनली maths, तो वो ये होगा ओनली maths. तो थर्टी टू से क्या क्या सब्ट्रैक्ट कर दें, पांच पांच दो, मतलब बारह सब्ट्रैक्ट कर दें तो ओनली maths वाले आ गए बीस। ओनली बिजनेस वाले तो थर्टी एट से पांच पांच तीन पंद्रह, पांच पांच तीन तेरह सब्ट्रैक्ट कर दो, थर्टी एट से तेरह सब्ट्रैक्ट कर दो तो आ गए ओनली बिजनेस वाले, दैट इज फाइव, और इधर ये टू, ट्वेंटी फाइव। ओनली लिटरेचर वाले, आई होप मेथड समझ में आ रहा होगा, थर्टी से सब्ट्रैक्ट कर दो, पांच ये तीन पांच दो मतलब दस, 20, ओनली लिटरेचर वाले आ गए, ठीक है। तो ओनली वन सब्जेक्ट लाइक करने वाले लोग, यही पूछा गया है, एग्जैक्टली एक सब्जेक्ट लाइक करने वाले लोग 20 प्लस 25, 45, 45 और 20, 65, 65 हैं जो एग्जैक्टली एक सब्जेक्ट लाइक करते हैं, आइदर maths और लिटरेचर और बिजनेस। आई होप ये मेथड समझ में आया होगा। इसको और भी क्वेश्चंस में लगा के देखना, तो थोड़ा कम लिखना पड़ता है, कम सॉल्व करना पड़ता है। इस डायग्राम में ही बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, और इवन जो इससे पहले वाले क्वेश्चंस भी हम लोगों ने करे वो भी हम डायग्राम की हेल्प से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2020 का। In a class 50 student it is found that 30 read Hitavada, ये एक न्यूज़पेपर है वेस्ट साइड का। तो <clears throat> बेसिकली ये बात ध्यान रखना यार, क्लास में अगर 50 स्टूडेंट हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि सब कुछ ना कुछ पढ़ें, मतलब कोई ना कोई न्यूज़पेपर पढ़ें। पढ़ाई करना ज़रूरी है, न्यूज़पेपर पढ़ना ज़रूरी नहीं है। तो इनिशियली हम ये मान के चलेंगे कि ये universal set नहीं है, ठीक है। सिर्फ एग्जाम देना या सब्जेक्ट को लाइक करना ज़रूरी है। तो पहला ये न्यूज़पेपर पढ़ने वाले 30 हैं, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर पढ़ने वाले 35 हैं, ठीक है। एंड 10 रीड्स नाइदर, ना तो हितवद पढ़ते हैं ना ही हिंदुस्तान पढ़ते हैं, नाइदर। नाइदर का मतलब ये भी कर सकते हो, या डेमोगन्स लॉ से तुम ये कर सकते हो, पहला न्यूज़पेपर यूनियन दूसरा न्यूज़पेपर का बार, जो कि आ जाएगा universal set से सब्ट्रैक्ट कर दें हम दोनों न्यूज़पेपर का क्या यूनियन, ठीक है। How many reads both Hitavada and Hindustan, ठीक है। तो 10 ऐसे हैं, ये वाले 10 लोग हैं, टोटल कितने स्टूडेंट हैं 50, और यहां से हम क्या निकाल सकते हैं, दोनों का यूनियन निकाल सकते हैं। क्या आ जाएगा दोनों का यूनियन, क्लियरली दिख रहा है 40 आ जाएगा। और ये आएगा कैसे, माइनस हमसे दोनों का इंटरसेक्शन पूछा है, यूनियन हमने निकाल लिया है, यूनियन जो कि आ रहा है 40, इंडिविजुअल में ये 30, 35, तो क्या हम दोनों का इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं? दोनों का इंटरसेक्शन मतलब जो दोनों न्यूज़पेपर पढ़ें यह आ जाएगा 65 minus forty, that is 25। 25 is the answer, जो कि दोनों न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, both Hitavada and Hindustan, that is 25। तो देख रहे हो बेसिक सिंपल क्वेश्चन है और बार-बार घूम फिर के वही सारे कंसेप्ट रिपीट हो रहे हैं। I hope ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं venn diagram पे क्या पूछा है nimcet ने। अब ये nimcet 2022 में क्वेश्चन आया है, अच्छा क्वेश्चन है और इस तरह की चीज़ हम थ्योरी में डिस्कस कर चुके हैं पहले, और एक बार फिर से देख लेते हैं। जैसे कि एक universal set है, यहाँ पे बेसिकली हमसे पूछा जाता है दो सेट के इंटरसेक्शन की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, ऑलरेडी देख चुके हैं हम लोग। पहला केस ये होता है universal set में कुछ एलिमेंट होंगे, अगर दोनों के एलिमेंट को ऐड करके कम आए universal set से एलिमेंट, दो केसेस बनते हैं, अगर universal set से उसमें कम एलिमेंट आ रहे हैं तो इस केस में एन ए इंटरसेक्शन बी की मिनिमम वैल्यू जीरो हो जाती है, डिसजॉइंट सेट हो सकते हैं, और मैक्सिमम वैल्यू के लिए यह हो सकता है जो बड़ा सेट है उसके अंदर छोटा सेट कंटेन हो जाए पूरी तरह से, तो ए इंटरसेक्शन बी जो आ जाएगा इस केस में बी आ जाएगा। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए जो इन दोनों में से मिनिमम है ए और बी में से, उसका नंबर आ जाता है। अगर दोनों सेट के एलिमेंट का सम, दोनों सेट में जितने एलिमेंट आ रहे हैं वो universal set से कम है, लेकिन अगर दोनों सेट के एलिमेंट का सम universal set से ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल ज्यादातर क्वेश्चन इसी में ही बनते हैं, ठीक है, तो उस केस में ऐसा नहीं हो सकता वो डिसजॉइंट सेट हो जाए। मान लो टोटल है 100 लोग, सेट ए में इटसेल्फ है 80, सेट बी में इटसेल्फ है 60, तो ओवरलैप तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर ओवरलैप नहीं करेंगे, अलग-अलग रहेंगे, तो ये सौ, 100 से ज़्यादा हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा टोटल मिला के 140, तो ओवरलैप तो करना ही पड़ेगा। तो इस केस में क्या आता है, इस केस में जो इंटरसेक्शन है एन ए इंटरसेक्शन बी की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू के लिए क्या फॉर्मूला लगता है। मिनिमम वैल्यू के लिए तुम्हें सीधे सीधे ये फॉर्मूला लगाना है, एन ए इंटरसेक्शन बी, ध्यान से देखो, N A plus N B minus N A union B, ठीक है, ये फॉर्मूला लगाना है। और उस केस में एन ए यूनियन बी को कई बार हम universal set भी ले लेते हैं अगर कोई खास इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी तो, और ये मिनिमम यहां से आ जाएगा, ये मिनिमम है, और मैक्सिमम के लिए फिर से वही करो, बड़े सेट के अंदर छोटा सेट सबसेट बना लो, B is a subset of A. तो मैक्सिमम के लिए जो दोनों सेट में मिनिमम है एन ए और एन बी में, वो मैक्सिमम हो जाता है। तो ये टॉपिक आजकल बहुत ट्रेंडिंग है, ध्यान रखना। दो केसेस बनेंगे, दोनों सेट के एलिमेंट universal set से कम है या दोनों सेट के एलिमेंट universal set से बड़े हैं। और ये पॉइंट भी याद रखना, इस केस में अगर ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी तो universal set को तुम मिनिमम के लिए ए यूनियन बी के इक्विवेलेंट मान लेना, तब वो मिनिमम आ जाएगा। और मैक्सिमम में दोनों जगह सेम कंसेप्ट है, मैक्सिमम में आंख बंद करके जिसमें कम एलिमेंट है वो मैक्सिमम में डाल दो, ठीक है। मिनिमम में अगर ये केस है तो ज़ीरो, और अगर N A N B N U से बड़ा है तो ये फॉर्मूला लगा के निकाल लो मिनिमम। तो अब आई होप ये क्वेश्चन इजी दिखेगा तुम लोगों को। In a survey done among 200 people, इसका मतलब ये universal set है 200 का। Who liked either tea और कॉफी, इसका मतलब ये हुआ ये जो लोग हैं 200 वो या तो टी या फिर कॉफी लाइक कर रहे हैं, ठीक है। 60% पॉपुलेशन लाइक टी, तो टी लाइक करने वाले 60% 60% कैसे निकालोगे, 60 बाई 100 इंटू 200, आई थिंक ये 120 आ जाएगा। कॉफी लाइक करने वाले 72% लोग हैं, आई थिंक ये 144 आएगा, ठीक है। कॉफी लाइक करने वाले आगे। Let x denotes the number जो दोनों लाइक करते हैं, so x is tea intersection coffee, इसकी ये मिनिमम वैल्यू है, ये मैक्सिमम वैल्यू है। अच्छा, मैक्सिमम वैल्यू आंख बंद करके बता सकते हो हर केस में, मैक्सिमम वैल्यू जो दो, दोनों में से छोटा है, एन सीधा बता दो, एन क्या आएगा 120 आएगा, सीधा बता दो। और देखो दोनों का सम क्या universal set से ज्यादा आ रहा है, दोनों का सम अगर निकाल रहे हो तो 4 6 2, 264 आ रहा है जो कि universal set से कम है। तो फॉर्मूला लगा के हमें इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी पड़ेगी। इसको 200 मानो, ये N T plus N C minus N T C, एन टी सी दोनों का इंटरसेक्शन, एन टी कितना है 120, एन सी कितना है 144 और एन ए यूनियन बी 200, इन दोनों को ऐड कर ही लिया था 264, ये 64 आ रहा है। तो आई थिंक मैक्सिमम तो याद ही हो गया हमें। मैक्सिमम हमेशा क्या लिखना है, मैक्सिमम में जो दोनों में से छोटा सेट है, दोनों में से छोटा सेट टी लाइक करने वालों का है 120। और मिनिमम के लिए इस केस में जब दोनों का सम universal set से ज़्यादा है तो मिनिमम के लिए फॉर्मूला लगा दोगे और मिनिमम आ जाएगा तुम्हारा 64। अब ऑप्शन से देख लो, 1 दोनों को सब्ट्रैक्ट करा गया है, 120 माइनस 64, आई थिंक 56, A is the answer. इसका आंसर क्या आ जाएगा, A. So A is the answer. तो ध्यान रखना ये मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू वाला टॉपिक बहुत ट्रेंडिंग है, आईटी वगैरह में भी ये इधर में काफ़ी बार पूछा गया है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जेई मेंस के सारे लेटेस्ट क्वेश्चंस कर डालेंगे, जितने भी venn diagram के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और इस बात की गारंटी है अगर इतना प्रॉपरली कर लेते हो तो कुछ भी अगर nimcet में 2024-25 में आता है तो बहुत आराम से 100% तुम क्वेश्चंस करके आओगे। तो ये वाली शीट एक बार फिर से अपने आप कर सकते हो। तो नेक्स्ट सेशन में अब हम लोग जेई मेंस के क्वेश्चंस करके फिर ये venn diagram set theory close करेंगे, फिर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ओके।